Anil Kapoor industry के वो सुपरस्टार हैं जिन्होंने अपने इतने लंबे करियर में अपनी मूछें हमेशा रखी है। जिस इंडस्ट्री में हर दूसरी फिल्म के लिए एक एक्टर अपने हेयर स्टाइल, अपने लुक को बदलता है, वहीं Anil Kapoor ने इतने सालों से सेम लुक में काम किया है। हाँ, फिल्म लम्हे के दौरान उन्होंने अपनी मूछें मुंडवाई थी, अदरवाइज Anil Kapoor ने अपने लुक के साथ एक्सपेरिमेंट्स नहीं किए और उन्हें अपने बालों से बहुत प्यार है, फिर चाहे लोग उनके बालों को लेकर जोक्स ही क्यों ना बनाएं। एक टाइम ऐसा था Anil Kapoor के करियर का जब वो अपने बाल तक हटवाने के लिए तैयार हो गए थे, सिर मुंडवाकर भी वो फिल्म में काम करने के लिए तैयार थे। अब ये Anil Kapoor की चाहती किसी फिल्म को करने की या उस टाइम के स्टारडम को कॉम्पीट करने की थी, ये तो ये किस्सा सुनकर आप ही डिसाइड कीजिए। ये बात उस वक्त की है जब फिल्म इंडस्ट्री को बहुत सारे नए एक्टर्स मिले थे। ये सभी काफ़ी हैंडसम थे और अपने करियर के इनिशियल डेज में ही शानदार फिल्में दे रहे थे, सुपरहिट ब्लॉकबस्टर फिल्में दे रहे थे। इसमें सलमान खान का नाम शामिल है, आमिर खान का नाम शामिल है, इसमें शाहरुख खान का नाम शामिल है और गोविंदा तो थे ही। इन सभी को hit फिल्म के लिए ज़्यादा लंबा इंतजार नहीं करना पड़ा। करियर के इनिशियल दौर में ही इन्होंने ऐसी धांसू फिल्में दी कि कुछ ही समय में इन्हें सुपरस्टार का टैग मिल गया। ये सुपरस्टार का टैग किसी को भी आसानी से नहीं मिलता है। इसका सही जवाब सिर्फ और सिर्फ Anil Kapoor ही दे सकते हैं, क्योंकि जिस वक्त Anil Kapoor बहुत शानदार काम कर रहे थे, उनकी मिस्टर इंडिया, परिंदा जैसी फिल्में आ गई थी जिससे वो सुपरस्टार बन रहे थे, तब उन्हें तगड़ा कंपटीशन था अमिताभ बच्चन से। चाहे अमिताभ का तब ढलता हुआ टाइम था, लेकिन उसके बावजूद इंडस्ट्री में सबसे बड़े सुपरस्टार अमिताभ बच्चन थे। इसके अलावा मिथुन दा ने भी 88 में सबसे ज्यादा फिल्में की, साथ ही जैकी श्रॉफ, Sanjay Dutt, सनी देओल, इनसे भी Anil Kapoor को कंपटीशन मिल रहा था। यानी कि Anil Kapoor को कोई भी ऐसा टाइम नहीं मिला जहां वो होल सोल सुपरस्टार हो और सभी तरफ उन्हीं की चर्चा हो। यही कारण है कि स्टारडम के लिए Anil Kapoor कुछ भी करने के लिए तैयार थे। फिल्में कर रहे थे, बड़े बैनर्स की फिल्में कर रहे थे, लेकिन वो सुपरस्टार वाला टैग उन्हें नहीं मिला था। तभी मार्केट में एक न्यूज़ फैली कि शोमैन सुभाष घई एक फिल्म बना रहे हैं और इस फिल्म में उनका हीरो जो है वो नेगेटिव किरदार करेगा। Anil Kapoor इंडस्ट्री में इस तरह की खबरों पर बहुत ध्यान रखते थे और जब भी कोई प्रोड्यूसर कोई नई फिल्म बना रहा होता तो वो सामने से जाकर काम मांगते थे। ये आदत रही है Anil Kapoor की। तो जब Anil Kapoor को पता चला कि सुभाष घई एक फिल्म बना रहे हैं और उनकी इस फिल्म में जो लीड हीरो होगा वो नेगेटिव रोल में होगा, तो Anil Kapoor सुभाष घई के पास गए और उन्होंने उस फिल्म में काम करने के लिए इच्छा जताई। इनफैक्ट Anil Kapoor ने सुभाष घई को ये भी बताने की कोशिश की कि आपकी फिल्म के लिए मैं ही सही सिलेक्शन हूँ और अगर चाहिए कि आप मुझे नेगेटिव किरदार में दिखा सके तो मैं उसके लिए अपना सिर भी मुंडवाने को तैयार हूँ। एक्चुअली उस दौरान जो भी नेगेटिव किरदार में होता था उनके लुक्स इसी तरह से होते थे, मतलब सिर मुंडवा लो, थोड़े अलग लुक ले लो तो लोगों से आपका किरदार कनेक्ट कर जाएगा। Anil Kapoor ने यही ऑफर सुभाष घई को दिया था, कि मैं इस फिल्म के लिए अपना सर तक मुंडवा लूंगा। अपने बालों से प्यार करने वाले Anil Kapoor इस फिल्म के लिए ये सब कुछ करना चाहते थे, क्योंकि अनिल जानते थे कि सलमान, आमिर ये पॉजिटिव रोल्स कर रहे हैं, ये रोमांटिक फिल्में कर रहे हैं। हाँ, शाहरुख अभी नेगेटिव रोल्स कर ही रहे हैं, लेकिन इतने बड़े कामयाब भी नहीं हुए हैं। ऐसे में अनिल अपनी इमेज ब्रेक करने के लिए और कुछ नया करने के लिए और इस लीग के सारे सुपरस्टार्स को पछाड़ने के लिए ये फिल्म करना चाहते थे। लेकिन अफसोस की बात, अनिल को सुभाष घई ने रिजेक्ट कर दिया। एक्चुअली सुभाष घई ने जब इस फिल्म की घोषणा की थी तभी उनके दिमाग में एक दूसरा एक्टर था और उनके हिसाब से यही एक्टर ये फिल्म में काम कर सकता था, इसीलिए उन्होंने Anil Kapoor का ये ऑफर ठुकरा दिया। सुभाष घई फिल्म बना रहे थे khalnayak, और khalnayak के रोल के लिए ही Anil Kapoor ने उन्हें अप्रोच किया था, लेकिन सुभाष घई शुरू से ही ये फिल्म सिर्फ और सिर्फ Sanjay Dutt के साथ बनाना चाहते थे। यही कारण है कि उन्होंने Anil Kapoor के उस ऑफर को रिजेक्ट किया, Sanjay Dutt के साथ ये फिल्म बनाई। इस फिल्म के लिए संजय के किरदार में कोई बदलाव नहीं किए गए, उनकी हेयर स्टाइल लॉन्ग रही, वो जैसे थे वैसे ही थे, लेकिन वो किरदार Sanjay Dutt पर इतना जमा कि ये फिल्म बहुत ही सुपर hit हुई और ये फिल्म फिल्म इंडस्ट्री की आइकॉनिक फिल्म कहलाती है, सुभाष घई के करियर की सबसे बड़ी फिल्म कहलाती है और Sanjay Dutt के करियर की भी बड़ी फिल्म कहलाती है। तो ये थी वो फिल्म जिसके लिए Anil Kapoor अपना सिर तक मुंडवाने के लिए तैयार थे, लेकिन ये फिल्म उन्हें नहीं मिल पाई। आपको क्या लगता है, अगर सुभाष घई khalnayak फिल्म में khalnayak के रोल के लिए Sanjay Dutt के बजाय Anil Kapoor को लेते तो क्या ये फिल्म तब भी इतनी ही बड़ी hit होती? कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर शेयर करें।